जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोग का। तो आज की ये महत्वपूर्ण जानकारी है आर्मी के JCO Rank पे जितनी भी भर्तियां हो रही हैं, GD, clerk, tradesman, technician, nursing assistant 2023 में जो भी भर्तियां हुई हैं, जिनके लड़के ट्रेनिंग पे जा चुके हैं महाराष्ट्र के, वो भर्ती किस प्रकार से हुई है, physical, medical, exam, question paper. कुछ लड़कों का डाउट है कि क्या पहले एग्ज़ाम होगा या फिजिकल होगा और इसकी पे स्केल क्या है। भर्ती से हर एक छोटी से छोटी और हर बड़ी से बड़ी जानकारी हम आपको बताने जा रहे हैं कि अब अग्निवीर में सेना भर्ती कैसे होगी लड़कों की, ठीक है, 2023, 24, 25, 26, 27। और हालांकि इसमें जो बदलाव किया गया है सभी लड़के इससे अवगत हैं या नहीं है वो भी आपको बताएंगे। और कौन सी जॉब परमानेंट है इसमें हमेशा के लिए है, कौन सी नॉन परमानेंट है वो भी बताएंगे। Salary, pay scale, eligibility, qualification, syllabus में बदलाव हुआ है कि नहीं हुआ है, क्या रिजेक्ट होने का कारण है लड़कों का भर्ती के दौरान वो भी बताएंगे, जो डबल देखते हैं, ठीक है, क्या रीज़न है मेन, और पे स्केल में क्या छूट है, सब कुछ बताएंगे। तो video के साथ एंड तक बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको हिंदी में दी जाएगी, भर्ती की ये पूरी जानकारी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बता दें कि आप अगर इंडियन आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं एज ए JCO Rank, दो रैंक होती है, एक होती है ऑफिसर रैंक, ठीक है, एक होती है JCO Rank, ठीक है। JCO Rank में GD, CLERK, tradesman, technician की वैकेंसी आती है जो हर साल आती है। और ऑफिसर रैंक में जो वैकेंसी होती है एनडीए होती है, सीडीएस होती है, एमएनएस होती है लड़कियों की, लड़कों की, और इसमें नर्सिंग की, और साथ में आपको ट्यूटोरियल आर्मी की ऑफिसर रैंक की होती है, ठीक है, टेस्ट 46 होती है, जैग होती है, ठीक है, जैग की होती है, एलएलबी की, ये सब ऑफिसर एंट्री में आती है। अभी हम JCO एंट्री की बात करने वाले हैं जो GD, CLERK, tradesman, technician की है, ठीक है। तो JCO एंट्री में फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको एट्थ पास होना चाहिए, टेंथ पास होना चाहिए, या तो एट्थ पास है तो भी ट्रेडमैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ पास है तो GD के लिए और ट्रेडमैन के लिए दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ पास है तो क्लर्क के लिए और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है JCO Rank के अंतर्गत भर्तियों का, वो क्या है। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है, आर्मी का जब भी फॉर्म आता है तो आपको फॉर्म फिल करना पड़ता है। जब फॉर्म फिल करेंगे तो आपका एडमिट कार्ड आएगा 1 से 2 महीने बाद, ठीक है। उसके बाद आपका होगा फिजिकल टेस्ट। बीच में कोरोना की वजह से लेट हुआ है सब कुछ, तो उसे छोड़ते हुए जो रेगुलर चलता है हम उसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो आपका पहले फिजिकल टेस्ट होता है। फिजिकल टेस्ट में आपका पहले रनिंग होगा, ठीक है, नॉर्मल हाइट चेक करके आपकी रनिंग कराई जाएगी। रनिंग कराने के बाद आपका हाइट, वेट, चेस्ट मेजरमेंट होता है। 16 किलोमीटर आपको दौड़ाया जाता है शुरू में। पुशअप, ठीक है, ये भी आपको कराया जाता है। यहाँ पे 9 फीट जंप भी कराया जाता है, जिग जैग बैलेंस कराया जाता है। उसके बाद आपका इंडियन आर्मी का मेडिकल टेस्ट होता है। उसके बाद आपका इंडियन आर्मी का रिटन एग्जाम होता है। उसके बाद आपका नॉर्मल कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड रहते हैं, वो मैं लास्ट में आपको बताऊंगा, ठीक है। इसमें आपको टाइम मिलता है, कितने दिन का मिलता है मेडिकल और रिटन एग्जाम में, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। एंड तक बने रहेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। कुछ बच गया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे तो बता दिया जाएगा, लेकिन मैं गारंटी देता हूं कि आपका जो भी दिमाग में सवाल होगा इस video के एंड तक जाते जाते हर सवाल का आपका जवाब दे दिया जाएगा, ठीक है। चलिए बता देता हूँ। यहाँ पे टाइमिंग जो मिलती है रनिंग के लिए दो हज़ार जो तेईस में लड़कों को मिली है, ग्रुप वाइज ये डिपेंड करता है कितने लड़के पकड़े जाते हैं। फर्स्ट ग्रुप में आते हैं पाँच मिनट के आसपास या पाँच तीस के आसपास, ठीक है, तो साठ नंबर मिलते हैं। रनिंग पे कुछ ऐसी ट्रेड पोस्ट होती हैं जैसे जीडी की, जिसमें रनिंग पे नंबर मिलता है। क्लर्क टेक्नीशियन के अंतर्गत किसी किसी पे रनिंग पे नंबर नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे सेकंड ग्रुप पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के अंदर, थर्ड ग्रुप में आते हैं या इससे ज़्यादा समय लगाते हैं पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड से अधिक, तो आप डिसक्वालीफाइड हैं, नहीं लिए जाएंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा। तो रनिंग इसके लिए मैटर करता है फर्स्ट। उसके बाद यहाँ पे नंबर ऑफ पुशअप, दस पुशअप पे चालीस नंबर, नौ पुशअप पे तैंतीस नंबर, आठ पुशअप पे सत्ताईस नंबर, सात पुशअप पे इक्कीस नंबर, छः पुशअप पे सोलह नंबर, लेस देन छः अगर है तो डिसक्वालीफाइड आप हो जाएंगे, यानी हटा दिए जाएंगे, ठीक है। नीचे आ जाते हैं कुछ परमानेंट, परमानेंट नॉन परमानेंट। देखिए जीटी आपको पता है कि 25 से 30 परसेंट को परमानेंट हमेशा के लिए रखा जाएगा उसी में, लेकिन कुछ ऐसी पोस्ट हैं जिसमें हमेशा के लिए 100 परसेंट को भी रखा जाएगा, लेकिन ये अभी कंफर्म नहीं हुआ है, आगे इसमें संशोधन किया जा सकता है, ठीक है, ये कंफर्म नहीं है। इसमें जीडी और ट्रेडमैन पहले नंबर पे है कि इनमें के लड़कों को अग्निवीर के माध्यम से चार साल के लिए भर्ती किया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद इसमें से कुछ को परमानेंट रखा जाएगा, कुछ को रिटायर कर दिया जाएगा, ठीक है। इसमें एज इस समय जो मिली थी छूट साढ़े साढ़े सत्रह से तेईस साल तक छूट मिली थी, लेकिन अगली बार से आप लोग का इक्कीस साल तक ही हो जाएगी जीडी की, सत्रह से इक्कीस साल। इस बार के लिए तेईस साल तक मिली थी छूट, इसमें नोट मेंशन था ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। उसके बाद परमानेंट में कुछ आ जाती हैं जिसमें आप लोगों को I think कि आप लोगों को रिटायर नहीं किया जाएगा चार साल के बाद, जिसमें क्लर्क और एनए नर्सिंग असिस्टेंट की दो वैकेंसी हैं जो परमानेंट के अंतर्गत आती हैं, ठीक है, जिसमें एज आपका वही तेईस साल तक है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। यहाँ पे आपको बता दिया जाए कि आर्मी का जो रिटर्न एग्ज़ाम होगा उसका आपका जो मेडिकल होता है उसके भी एक महीने के बाद I think common entrance exam आप लोग का कराया जाता है, रिटर्न एग्ज़ाम। और ये जो कंडक्ट होता है तो आपको मेल वगैरह आता है, कॉन्टैक्ट भी कर लिया जाता है या आपको सेंटर पे पता करना रहता है, ठीक है। और यहाँ पे रिटर्न एग्जाम ऑब्जेक्टिव होगा, एक क्वेश्चन पे चार ऑप्शन रहते हैं, ठीक है। माइनस मार्किंग भी होती है वन बाई फोर्थ, और क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है। ईच क्वेश्चन पे आपको जो गलत करते हैं तो वन बाई फोर्थ नंबर कटता है, और अगर सही करते हैं तो आपको एक नंबर मिलता है, ठीक है। पासिंग बत्तीस से ऊपर रहना चाहिए जो थर्ड लेवल है पास होने का। लेकिन because अगर जीडी का कट ऑफ देखा जाए तो कैंडिडेट जो भी ज़्यादातर संख्या में जीडी में अटेम्प्ट करते हैं तो सत्तीस से सत्तर से अस्सी नंबर के बीच में रहता है नंबर, तो उनका सिलेक्शन हो जाता है। ज़्यादा नीचे लाएंगे तो आउट हो जाएंगे मेरिट से, ये बात ध्यान रखिएगा। तो पढ़ाई भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और पढ़ाई से रिलेटेड हमारे YouTube चैनल पर प्रैक्टिस सेट वगैरह लाइव कराया जाता है, कराया गया था, देख सकते हैं प्लेलिस्ट जाके, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो एग्जाम का जो भी क्वेश्चन पेपर है, पीडीएफ है, लाइव टेस्ट है, मॉक टेस्ट है, मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके कॉर्नर में बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने रहते हैं सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। इस बार कितने थे जनरल नॉलेज में आपके वही पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के, जनरल साइंस में पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के, मैथमेटिक्स में पंद्रह क्वेश्चन तीस नंबर के, रीजनिंग में पाँच क्वेश्चन दस नंबर के, टोटल सौ क्वेश्चन होते हैं। ये जीडी ट्रेडमैन का सिलेबस है। क्लर्क में आपका इंग्लिश जुड़ जाता है, वही पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश जुड़ जाता है। इनमें से रीजनिंग वाले को हटा दीजिए यहाँ पे, ठीक है, और जनरल नॉलेज का क्वेश्चन कम कर दीजिए। आगे आ जाते हैं, यहाँ पे कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट बात है जो इस बार ज़्यादातर कैंडिडेट को रिजेक्ट किया गया ओटीपी के दौरान और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान और फिंगरप्रिंट के दौरान। जो लड़का दोबारा टेंथ करके जा रहा था, मैच हो रहा था डाटा, तो उसे वहाँ से रिजेक्ट करके रिजेक्ट की एक स्लिप दे दिया जा रहा था, या उससे पहले ही पूछ लिया जा रहा था कि जिसने भी दोबारा टेंथ पास किया है और भर्ती में शामिल है वो कृपया रेस में भाग ना लें, ठीक है। तो लड़के वहाँ पे दौड़े नहीं, ठीक है, ऐसा हुआ है। और मेन जो डॉक्यूमेंट इस बार शामिल किए गए हैं, डॉक्यूमेंट में हालांकि सिर्फ एक ही दो में बदलाव किया गया है, जैसे आप लोग का तहसीलदार द्वारा जो आपका फोटोग्राफ होना चाहिए उस पर, ठीक है, जो आप जारी कराते हैं, और तहसीलदार द्वारा जो इशू होता है, ठीक है, डिजिटल सिग्नेचर उस पर होता है, जो आपका निवास प्रमाण पत्र होता है, जाति प्रमाण पत्र होता है, ठीक है। उसके बाद आपका स्कूल का कैरेक्टर सर्टिफिकेट और गांव के प्रधान द्वारा, सरपंच द्वारा कैरेक्टर सर्टिफिकेट फोटो रहना चाहिए सिक्स मंथ के अंदर का। अनमैरिड सर्टिफिकेट जो गांव का प्रधान ही बना के देता है, ठीक है, और वो जो हो, होना चाहिए छः महीने अंदर का होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ यहाँ पे रिलीजन सर्टिफिकेट, ठीक है, ये मैटर नहीं करता है, अगर आपके माता पिता आर्मी में है तो मैटर करता है। यहाँ पे एनसीसी का है तो आप लगा सकते हैं, उसका मान्य अभी भी है, ठीक है। ये तो मेन डॉक्यूमेंट हो गए। डॉक्यूमेंट में आपको सिर्फ पांच चीज़ याद रखना है और कुछ याद नहीं रखना है। टेंथ का ओरिजिनल सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का अगर है तो वो लगाएंगे, आधार कार्ड, ठीक है, डोमिसाइल, ठीक है, और आपकी जाति सर्टिफिकेट, बस इतना ही और कुछ नहीं। पांच चीज़ मेन होना चाहिए। फिर एफिडेविट हो गया छः, ठीक है, और करेक्टर सर्टिफिकेट सात, अनमेरिड सर्टिफिकेट आठ, इतना होना चाहिए। आगे चल लेते हैं। पे स्केल जो इस समय लागू हुआ है, आपका जो मंथली तीस परसेंट सैलरी काटी जाएगी। लास्ट में आप रिटायर होंगे तो दस लाख रुपए विदाउट टैक्स आपको दिया जाएगा, ठीक है, सेना नायक के माध्यम से। और आपका टोटल यहाँ पे बैलेंस मंथली आपका तीस हज़ार फर्स्ट ईयर में बनेगा, ठीक है। सेकेंड ईयर में तैंतीस हज़ार, थर्ड ईयर में छत्तीस हज़ार पाँच सौ, फोर्थ ईयर में चालीस हज़ार। इसमें अलग-अलग लेवल पे पे स्केल डिवाइड है जो बढ़ता भी जाएगा, ये कंफर्म नहीं है, और भी अधिक भी मिल सकता है। ये डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहाँ है, जम्मू कश्मीर में है या कहाँ पे है, उस हिसाब से बढ़ता है, ठीक है। और यहाँ पे आपको इसके बारे में पे स्केल के बारे में दिया गया कि आपको कुछ होता है एक्सीडेंट वगैरह तो उस पर तीस चालीस लाख रुपए जो भी मिलते हैं वो अलग से मिलते हैं। तो इससे रिलेटेड इतनी जानकारी थी। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो कमेंट बॉक्स करके कमेंट में पूछ सकते हैं, आपको बता दिया जाएगा। video पसंद आई हो तो लाइक करना, दिल पे हाथ रख के अपने दोस्तों में शेयर कर देना, और कुछ ना समझ में आया हो तो कमेंट बॉक्स खाली है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें और video अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें जो इंडियन आर्मी की तैयारी करता है और क्वेश्चन पेपर जल्दी में।